अज हम स्वीट अंसार चिकन बनाने जा रहे हैं और इसमें दो पार्ट्स होते हैं सबसे पहले तो चिकन फ्राइ होती है और उसके बाद इसकी ग्रेवी बनती है तो आएए देखते हैं इसके चिकन के लिए हमें किन-किन चीजों की से हमारे पास आदा किलो चिकन है जैसा से खरे कुब्स की शकल में काट हैं तो यह बाइट साइस पीसे और मसालो में हमारे पास यहं पर ह OUR फ्र एंपीर प्र अच्छी तरह से ताकि बेकिंग पाउडर भी अच्छी सिर्केन के ऊपर सबसे पहले मैं यह सोया सॉस तालोंगे उसके बाद जो भी हमने हमारे जो आठे के ड्रा इंग्रीडियंस थे वो सब इस पर थोड़ा थोड़ा पानी दाल के इसे अच्छी तरह से एक गोल बना हमने पूरा हाफ कब इस्तमाल नहीं किया है तो बस इस घोल को अभी हम 15 मिनिट के लिए रेस्ट कडाई में तेल गरम कर लिया है और अभी जो हमारा चिकन था 15 मिनिट के लिए जो रेस्ट कर रहा था तो अभी हम उसे फ्राई करेंगे और यह चिकन ब्रेस्ट पीसे है तो रभीत फिर कर दो कर दोखके कि तो अभी ब는지 दुड़ काई है यह चिकन प 라 eigenlijk डाई की मैं हम यहांप इसे का मेरे बास डेट कब शाया है तो मैं यहां पे लिए डाल पानी लिया है और मेरे पास यहां पे've को फॉन्त जीचे हमें बीज चाप्सिकम कट लिया है, जिसे इस तरह से दैसे में काच लिया है पियास, छोटे साइस कॉसी भी मैंने काच लिया है, और यहां पे मेरे पास कैरण, और हमें थो टेबल पून केचप के लगेंगे 3 टेबल स्पून्स विनेगर के 1 टी स्पून ब्लाक सोया सॉस के और हमारे पास यहाँ पे 4 टेबल स्पून्स शुगर है और 3 टेबल स्पून्स कॉन्फलार है जो स्वीटन साथ चिकन है उसकी ग्रेवी बनानी के लिए एक सॉस बनाना पड़ता है तो यहाँ पे मैं अपना शुगर और कॉनफलार मिला रही है यह दो टेबल स्पून कॉनफलार है सॉरी मैंने आपको 3 टेबल स्पून पहले कहा था तो यह इसमें दालने के बाद हम विनेगर और सोया सॉस दोनों मिला देंगे को जब तक की यह अब तक कि यह पकचे जाया क्यों click on को स्प्रेण होगे बऊंओ के सब्सकर नां को को एक रड़ कर सकते है निकिन एक वाइड करना चाहत ही दूँ और जो स्वीट अंसार सॉस होता है उसमें तिन पाइनफल भी जाता है अभी मैं मुझे पाइनफल पसंद नहीं है मैं काफी अलगी फूस को तो यहां पे इसनी मैंने पाइने पल आड़निंग किया है और जैसे यह हम देखेंगे कि हमारे सॉस में एक थिकनस आ रहा है तो हम उसमें अपना चिकन जो फ्राइ थिया था हमारे सॉस में हलका हलका सा थिकनस स्टाट हो चुका है तो यहां पर हमारा चिकन है जो हमने फ्राइ करके रखाता है यह अभी पूरा तो नहीं दालूंगी क्योंकि मेर स्वीटन सार में दालेंगे एंड इस दाल के फिर हम उसे एक उबाल आने तक फिर से वेट करेंगे अगर आपका सॉस बहुत थिक हो जाता इस दोरान तो फिर आप थोड़ा सा और पानी दाल के उसका टेस्ट टेस्ट कीजिए अगर जो शकर नमक की जो कमी है वह आप स्वीट स्वीटन सार चिकन टोटली रेडी है और मैंने इसका टेस्ट टेस्ट किया था और इसमें मुझे बस 1-4 तीस्पून ऑफ सॉल्ट एक्ट्रा दाला पड़ा है बाकी इसका टेस्ट एक्तम परफेक्ट है जैसे मैंने का है आप इसके इंदर पाइल आपल भी दाल सकते है तो इस रसिपी को शेयर कीजे मेरे चानल को लाइक कीजे सब्सक्राइब कीजे और थैंक यू फो वाचिंग मैं वीडियो